दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएसएनएल की तरफ से दिए जाने वाली एफटीटीएच सर्विस के बारे में और जानेंगे कि कौन-कौन से AFFORDABLE PLANS बीएसएनएल आपको FTTH सर्विस में ऑफर कर रहा है। साथ ही हम बीएसएनएल की तरफ से दिए जाने वाले DISCOUNTS के बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों बीएसएनएल की तरफ से दिए जाने वाले DISCOUNTS ऑफर के बारे में। यहाँ पर आपको आपके पहले महीने के बिल पर करीब 90% तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा, जिसकी मैक्सिमम लिमिट है पाँच सौ रुपये की। इस ऑफर की जो लास्ट डेट है वो है 3 मई 2022। ये डेट डिफरेंट स्टेट्स के लिए डिफरेंट हो सकता है। आपको यहाँ पर एक एग्जांपल देके बताता हूँ। अगर आपका महीने का बिल हज़ार रुपये आता है तो आपका यहाँ 90% तक का जो डिस्काउंट मिलेगा वो आपको मिल रहा है करीब नौ सौ रुपये का, लेकिन इसकी जो लिमिट है वो पाँच सौ रुपये की है। तो आपको नौ सौ की जगह यहाँ पर पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा और आपको पाँच सौ रुपये यहाँ पर पे करने होंगे एक हज़ार रुपये की जगह। वहीं अगर किसी का बिल पाँच सौ रुपये आता है पहले महीने का बिल, तो वहाँ पर उसको नब्बे प्रतिशत जो बनता है वो चार सौ पचास रुपये बनता है। उन्हें पूरा चार सौ पचास रुपये का डिस्काउंट यहाँ पर मिलेगा और उसको और उनको पहले महीने का बिल भरना पड़ेगा पचास रुपये का। अब बात करते हैं दोस्तों बीएसएनएल की तरफ से दिए जाने वाले सेफ कस्टडी प्लान्स के बारे में, जिसका मिनिमम हायरिंग पीरियड है एक महीने का। एक महीने चार्जेस है इसका नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। हाफ ईयरली यानी कि छः महीने का चार्जेस है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ और ईयरली यानी कि बारह महीने का चार्जेस है सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। अब जिन लोगों को सेफ कस्टडी प्लान्स के बारे में नहीं पता है उन्हें मैं एग्जाम्पल के ज़रिए ये प्लान बताता हूँ। मान लीजिए आपके पास बीएसएनएल का FTTH कनेक्शन है और आप मंथली उसका बिल पेमेंट करते हैं। अब किसी वजह से आपको अपने घर से कुछ महीनों के लिए बाहर जाना पड़ता है और आप अपने बीएसएनएल की FTTH कनेक्शन को डिस्कनेक्ट नहीं करवाते, तो उस टाइम के दौरान जिस टाइम आप अपने घर से बाहर रहे हैं आपका बिलिंग चलता रहेगा उस थ्रेशोल्ड लिमिट तक। एक थ्रेशोल्ड लिमिट आने के बाद आपका लाइन ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा और जितना भी चार्जेस आपका उस टाइम तक बना है वो पूरा चार्जेस आपको पे करना पड़ेगा। लेकिन सेफ कस्टडी में आपको ये फैसिलिटी मिलती है कि अगर आप किसी काम से अपने घर से बाहर कुछ दिनों या महीनों के लिए जा रहे हैं तब आप अपनी लाइन को सेफ कस्टडी में रख सकते हैं। इससे आपका जो मंथली चार्जेस आएगा वो आपका प्लान की बजाय आपका चार्जेस सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आएगा अगर आप एक महीने का प्लान यहाँ पर लेते हैं तो। तो अगर आप किसी वजह से अपने घर से लंबे समय के लिए बाहर जा रहे हैं तो आप अपनी FTTH सर्विस को बिना डिस्कनेक्ट कराए उसे सेफ कस्टडी में रख सकते हैं, जिससे वो होल्ड पर चला जाएगा और जैसे ही आप वापस आएंगे आप तुरंत अपनी लाइन को दोबारा से एक्टिव करवा सकते हैं। इसके अलावा सभी BSNL FTTH users को BSNL cinema plus pack यहाँ पर एक महीने के लिए फ्री ट्रायल पर दिया जाता है। दूसरे महीने से लेकर छठे महीने तक आपका जो चार्जेस रहेगा वो रहेगा 99 प्लस जीएसटी पर मंथ का और सातवें महीने से आपका चार्जेस होगा 125 प्लस जीएसटी पर मंथ। ये अमाउंट आपका जो प्लान है उसके साथ ऐड होकर आपको पेमेंट इसका करना होगा।
इसके अलावा यहाँ पर आपको एडवांस पेमेंट का ऑप्शन भी मिलता है। अगर आप साढ़े पाँच महीने का यहाँ पर पेमेंट करते हैं तो आपको छः महीने की सर्विस यहाँ पर मिलती है। साथ ही अगर आप साढ़े दस महीने, साढ़े बीस महीने और साढ़े तीस महीने का एडवांस पेमेंट करते हैं, तब आपको बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने रिस्पेक्टिवली यहाँ पर सर्विस यूज़ करने के लिए मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं बीएसएनएल के most affordable plan fibre entry plan के बारे में, जिसमें आपको तीन सौ उनतीस रुपये में एक हज़ार जी बी डेटा और 20 एमबीपीएस की स्पीड मिलती है। हज़ार जी बी डेटा यूज़ हो जाने के बाद आपकी स्पीड घटकर हो जाएगी दो एमबीपीएस की। साथ ही इसी प्लान में आपको अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी मिलती है किसी भी नेटवर्क पर कॉल करने के लिए। टेलीकॉम मार्केट में शायद दूसरी कोई और कंपनी आपको इतने कम वैल्यू में इतनी ज़्यादा सर्विसेज, डेटा और 20 एमबीपीएस स्पीड के साथ अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी आपको नहीं दे रही होगी। तो अगर अभी तक आपने फाइबर इंटरनेट सर्विस यूज़ नहीं की है तो आपके पास ये बहुत अच्छा मौका है बीएसएनएल के फाइबर एंट्री प्लान के साथ जुड़ने का और फाइबर इंटरनेट सर्विस को यूज़ करने का। अब बात करते हैं दोस्तों बीएसएनएल के दूसरे AFFORDABLE PLANS के बारे में, जिसमें आता है फाइबर बेसिक 449 प्लान, जिसमें आपको 3300 जीबी डेटा मिलता है 30 एमबीपीएस के साथ एक महीने के लिए यूज़ करने के लिए। 3300 जीबी डेटा यूज़ करने के बाद आपकी स्पीड जाएगी 2 एमबीपीएस की। इसमें भी आपको अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी मिलती है। इसके बाद आता है फाइबर बेसिक प्लस, जिसकी वैल्यू है 599। इसमें आपको 60 एमबीपीएस की स्पीड से डेटा मिलेगा 3300 जीबी तक। 3300 जीबी यूज़ हो जाने के बाद आपकी स्पीड हो जाएगी 2 एमबीपीएस की। इसमें भी आपको अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी यूज़ करने के लिए मिल जाएगी। इसके बाद आता है superstar premium one seven forty nine plan, जिसमें आपको 100 एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी एक हज़ार जीबी डेटा यूज़ करने तक। एक हज़ार जीबी डेटा यूज़ करने के बाद आपकी स्पीड हो जाएगी 5 एमबीपीएस की। इसमें आपको सिनेमा प्लस पैक और अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी यूज़ करने के लिए मिलेगी। Bharat fibre superstar one plan 779 में आपको 100 एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी एक हज़ार जीबी तक। एक हज़ार जीबी यूज़ हो जाने के बाद आपकी स्पीड हो जाएगी 5 एमबीपीएस की। इसमें आपको डिज्नी हॉटस्टार प्रीमियम और अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी यूज़ करने के लिए मिलेगी। Superstar premium plus triple nine plan में आपको 150 एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी दो सौ दो हज़ार जी बी डेटा यूज़ करने तक। दो हज़ार जी बी डेटा यूज़ हो जाने के बाद आपकी स्पीड जाएगी टेन एमबीपीएस की। इसमें आपको Disney Hotstar premium plus cinema pack plus और अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी यूज़ करने के लिए मिलेगी। अब बात करते हैं फाइबर अल्ट्रा प्लान की, जिसकी वैल्यू है वन फोर डबल नाइन की। इसमें आपको 300 सौ एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी चार हज़ार जी बी डेटा यूज़ करने तक। चार हज़ार जी बी डेटा यूज़ अगर आप कर लेते हैं तब आपकी स्पीड हो जाएगी चार एमबीपीएस की। इसमें आपको डिज्नी हॉटस्टार प्रीमियम और अनलिमिटेड कॉल की फैसिलिटी के साथ स्टैटिक आईपी की फैसिलिटी भी मिलेगी, जिसका एक्स्ट्रा चार्जेस है two thousand rupees per year. तो दोस्तों ये थे बीएसएनएल की तरफ से दिए जाने वाले कुछ AFFORDABLE PLANS, साथ ही उनमें दिए जाने वाले ऑफर और DISCOUNTS। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।